तो एक इंसान को जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए? खाना, पानी, हवा या फिर वाटसेप चलिए आप लोग रिसाइड केजे मैं फोकस करने वाला हूँ पानी के उपर अज मैं आप लोग को पानी की इंपोटेंस बताता हूँ जिस परत्यू के उपर हम लोग रहते हैं उसका 71% भाग जो है वो पानी है जिस सरीर के अंदर हम लोग रहते हैं उसका 60% भाग जो है वो पानी है और इसी के साथ में जिस सरीर के अंदर आप लोग रहते हैं उसका 90% जो वेट आता है वो भी पानी से ही आता है क्या आप लोग को पता है कि आप लोग के ब्रेन के अंदर कितना पानी है 75% भाग आप लोग के ब्रेन का पानी से बना हुआ है और जो ब्लड आप लोग देखते हैं वो 83% आप लोगो देखने को मिलेगा पानी से बना होता है सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर हडडियां हैं जिनको सुनकर भी आप लोग सर्प्राइज जाओगे जो की इतनी हाड होती है उसके अंदर भी पानी है और 22% पानी इसके अंदर पाय जाता है सबसे जादे पानी अगर कहीं पाय जाता है तो वो लिवर के अंदर में लगभग लिवर 85% पानी का बना होता है किड़नी 83% पानी की बनी होती है और सबसे इंपोर्टेंट जो कहते हैं न कि दिल जो तुम्हारे लिए धड़कता है दिल नहीं है पानी है 80% भाग पानी होता ह तो दिल धड़कता नहीं, पानी उबलता है, ठीक है?